हे दोस्तों, welcome back to my channel garden and nature lover. मैं आई होप आप सभी अच्छे होंगे, मैं भी अच्छी हूँ। सो ये मेरे पास खूबसूरत सा Sword Fern है। फन की बहुत सारी वैरायटी पाई जाती है, बट मेरे पास ये जो वैरायटी है ये मैं बीस रुपये से गवर्नमेंट नर्सरी से ख़रीद के लाई थी। अभी भी आपको जाएंगे अगर गवर्नमेंट नर्सरी में तो आपको बीस रुपये में प्लांट मिल जाएगा। प्राइवेट नर्सरी में थोड़ा सा कॉस्ट ज़्यादा ही रहता है। सो बात करेंगे आज की इस प्लांट को आप गर्मी के टाइम पे समर सीजन में इसको कैसे केयर कर सकते हैं, कैसे केयर करना चाहिए। सो इस प्लांट का आप केयर कैसे करें। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं जिसके जो पतले पतले छोटे छोटे वाइन्स निकले हुए हैं, इसी से नए प्लांट का ग्रो होता है, नया प्लांट बनता है। बट इसमें सॉइल में टच होना चाहिए। इस तरह से अगर पॉट से बाहर आ जाएगा सो कुछ दिन बाद इस तरीके से सूख के वो मर जाएगा। तो इसीलिए मैं क्या करती हूँ, बीच बीच में जितनी भी इसकी वाइन्स निकलती है ना, इसको मैं ऊपर कर देती हूँ, जिससे क्या होता है, या फिर ऊपर से थोड़ा मिट्टी दे देती हूँ। उससे क्या होता है कि ये मिट्टी से टच होके आराम से ग्रो हो पाते हैं। हमेशा याद रखिएगा, फन के लिए इसका जो सॉइल होना चाहिए हमेशा मॉइस्चर होना चाहिए, हमेशा नमी युक्त होनी चाहिए। कभी भी फन के प्लांट का पॉट अगर पॉट में आप लगा रहे हैं तो पॉट कभी भी सूखनी नहीं चाहिए। सो देखिए ये जो छोटे-छोटे बेबी प्लांट निकल रहे हैं या वाइन्स बोल सकते हैं, ये देखिए इसके जो होते हैं ना, इसे कर्ल टाइप के होते हैं, राउंड राउंड एकदम कॉयल टाइप के मुड़े हुए रहते हैं। फिर then जब ये खुल जाते हैं तो लीफ का आकार ले लेते हैं, बट उसके पहले एकदम से गोल ऐसे राउंड टाइप के रहते हैं। और इसमें बहुत ज़्यादा मात्रा में इसमें, हाँ, रोए पाए जाते हैं, हेयरी टाइप्स रहते हैं। फन की जितनी भी वैरायटी होती है ये हिली एरिया में पाया जाता है, फॉरेस्ट एरिया में पाया जाता है। और फॉरेस्ट एरिया का जितना भी सॉइल होता है वो थोड़ा सा एसिडिक फॉर्म में पाई जाती है, एसिडिक टाइप की सॉइल होती है, उनमें नमी की मात्रा ज़्यादा होती है। या फिर ये सब जो जितने भी फन होते हैं ना, जितने भी समुद्री एरिया होते हैं या फिर झरने टाइप्स के एरिया होते हैं, उनके इर्द गिर्द पाए जाते हैं। सो उस टाइप का आपको सॉइल अगर प्लांट को देना है तो हमेशा आप मल्च करके रखिएगा, या फिर अगर आप मल्च नहीं कर रहे तो सबसे बेस्ट होता है कि आप इसमें Rice husk का यूज़ करें। Rice husk में क्या होता है ना, बहुत ज़्यादा मात्रा में ऑर्गेनिक कार्बन पाया जाता है। ऑर्गेनिक कार्बन प्लांट के लिए बहुत ही बेनिफिशियल होता है। प्लांट के अच्छा ग्रोथ के लिए ऑर्गेनिक मटेरियल आपके सॉइल में होना बहुत ज़रूरी होता है। सो यहाँ पे आपका दोनों काम हो जाता है, मल्चिंग भी हो जाती है, प्लस आपका ऑर्गेनिक कार्बन भी आपके सॉइल में एंड प्लांट में मिल जाता है। बात करें Rice husk में आपका 25 से 26% ऑर्गेनिक कार्बन पाया जाता है एंड नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटाश भी इसको में भरपूर मात्रा में पाई जाती है। हमेशा पॉट में नमी बनाए रखिएगा, कभी भी उसे सूखने मत दीजिएगा, सॉइल को कभी भी सूखने मत दीजिएगा।
तो देखिए इस तरीके से मैं पूरा इसमें डिप कर दी हूँ। जितने भी इसके वाइन्स थे उसको मैं अच्छे से ढक दी हूँ। क्या होगा, ये धीरे धीरे सड़ सड़ के आपका ऑर्गेनिक मटेरियल का काम करेगा। ये क्या होता है, आपको धीरे धीरे प्लांट में न्यूट्रिशन प्रोवाइड करवाता है, ना कि डायरेक्टली करवाता है। क्योंकि फ़न के जो प्लांट्स होते हैं, जितने भी फ़न की वैरायटी होती है, वो डायरेक्टली कभी भी न्यूट्रिशन अब्जॉर्ब नहीं कर सकते, जिससे क्या होता है पत्ते झड़ जाएंगे। फ़न के प्लांट में इतना ज़्यादा न्यूट्रिशन की ज़रूरत तो नहीं पड़ती, क्योंकि इसमें फ्लावरिंग फ्रूटिंग नहीं होती, खाली वेजिटेटिव ग्रोथ ही होता है। सो इसके लिए होता है कि आप कभी भी इसके सॉयल को सूखने मत दीजिएगा। अगर सॉइल सूख जाएगी तो इसके अगर एक बार पत्ते झड़ जाएंगे तो दोबारा इसके ब्रांच में पत्ते नहीं आते, इसके जो वाइन्स होती है उसमें पत्ते कभी नहीं आएंगे, तो वो धीरे धीरे डैमेज होने लग जाएगा। और जब तक अगर ये ग्रोथ होगा, इसके नए छोटे लीव्स बनना स्टार्ट होगा, तो तब तक आपका प्लांट पूरा इतना हरा भरा सुंदर प्लांट पूरा ख़त्म हो जाए रहेगा। सो बेस्ट है कि आप इस तरीके से बीच बीच में इसके जो लीव्स होते हैं ना उसमें भी पानी छिड़किए। अगर आप Outdoor में रख रहे हैं तो भी, अगर आप Indoor में रख रहे हैं तो स्प्रे से आप अच्छे से पानी दे सकते हैं, क्योंकि लीफ में भी मॉइस्ट होना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि गर्मी ज़्यादा पड़ने से लीफ जलने लग जाती है। क्योंकि कभी-कभी रूम का जो टेम्परेचर होता है, अगर आप Indoor रख रहे हैं सो रूम के अंदर का टेम्परेचर भी बहुत ज़्यादा हाई हो जाती है, फिर पंखा कूलर चलता है, सो उससे भी बहुत इफेक्ट पड़ता है। Indoor में आप पूरा टोटली इस प्लांट को ना ही रखें तो ही बेस्ट होगा। कभी-कभी इसको आप Outdoor बाहर भी रख सकते हैं। सो अगर बाहर आप रख रहे हैं तो इस प्लांट को इस एरिया में रखिएगा, जिससे क्या होता है ना, इस तरीके से एरिया में रखने से प्लांट का ग्रोथ बहुत अच्छे से होता है। प्रॉपरली जो उसको ह्यूमिडिटी चाहिए उसको इतने चारों तरफ जितने प्लांट्स रहते हैं इनडायरेक्ट सन में जो ग्रो होते हैं, सो अभी क्या है क्रोटोन के सारे प्लांट के बीच में मैं रख देती हूँ, तो इसका ग्रोथ बहुत अच्छे से होता है, क्योंकि सुबह की जो रोशनी पड़ती है, धूप पड़ती है, बहुत अच्छे से इसका ग्रोथ हो पाता है। क्योंकि जो फन का प्लांट होता है उसको डायरेक्ट सन कभी पसंद नहीं होता है, उसको हमेशा इनडायरेक्टली सन पसंद होता है। क्योंकि फॉरेस्ट एरिया में आप देखे भी होंगे, क्योंकि उसमें डायरेक्ट सन तो पड़ती नहीं है, चारों पत्तों वत्तों से घिर के फिर देन उस तक सन पहुंचती है। सो अगर आप इस प्लांट में डायरेक्ट सन में रखते हैं, धूप में रखते हैं, तो इसके पत्ते जल के पूरे ख़त्म हो जाएगा, इतना सुंदर पौधा कभी नहीं रहेगा। सो इस तरीके से आप जैसे अगर बाहर रखते हैं प्लांट को, अगर घर के अंदर नहीं रख रहे हैं, तो जितने भी आपके बड़े-बड़े प्लांट्स होते हैं ना, सो उसके बीच में रख दीजिए। तो क्या होता है, चारों तरफ का प्लांट का जो एक ह्यूमिडिटी छोड़ती है, एक गर्म जो नमी युक्त वातावरण बन जाता है, उससे प्लांट का ग्रोथ बहुत अच्छे से होता है। अब बात करते हैं इस प्लांट पे आप न्यूट्रिशन कैसे प्रोवाइड करवाएंगे। न्यूट्रिशन के लिए कभी भी हार्श फर्टिलाइज़र का यूज़ ना करें, क्योंकि प्लांट बहुत ही जल्दी जल जाएगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं। इस प्लांट के ग्रोथ के लिए, अच्छे ग्रोथ के लिए जितने लिक्विड फर्टिलाइज़र पाए जाते हैं आप उसका यूज़ कर सकते हैं, या फिर जितने Indoor प्लांट्स के लिए अलग से फर्टिलाइज़र पाया जाता है, लिक्विड फर्टिलाइज़र होते हैं, उससे क्या होना है, ऐसे जैसे बेबी लीव्स होते हैं उसके बहुत अच्छे से ग्रोथ होता है, आपका बुशी होता है प्लांट। या फिर सीवीड्स पाई जाती है, आप सीवीड्स का यूज़ कर सकते हैं, बहुत अच्छा होता है। जितने वेजिटेटिव ग्रोथ होता है ना उसके लिए सीवीड्स बहुत अच्छी होती है ग्रोथ के लिए, हरापन के लिए, प्लांट में बहुत ज़्यादा शाइनीपन आएगी, हरापन आएगी। आप देख सकते हैं जो मेरा प्लांट है कितने अच्छे से ग्रो कर रहा है। हालांकि मैं इसमें कोई सीवीड्स वगैरह यूज़ नहीं की हूँ, मैं इसमें दो बार बस आ, जो उन्नीस उन्नीस पाई जाती है पर लीटर पानी में एक ग्राम मिला के मैं यूज़ की, बहुत कम मात्रा में यूज़ की हूँ, जिससे बहुत अच्छे से ये ग्रो हो पाया है। मैं अपनी प्रैक्टिकली बात बता रही हूँ, मैं इस तरीके से अपने प्लांट को न्यूट्रिशन देती हूँ। बट अगर आप नहीं, अगर उस चीज़ को प्रैक्टिकल नहीं कर पाते, आप सीवीड्स का यूज़ कर सकते हैं, बहुत अच्छे से प्लांट का ग्रोथ होगा। सो हे दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी, हेल्पफुल लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा। चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।